दोस्तों, बिजी शेड्यूल के चलते खुद को फिट रखने का भी समय नहीं मिल पाता है। अगर आप वॉकिंग को डेली रूटीन में शामिल करते हैं तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आज की ये वीडियो में मैं आपको pedometer plus एप्लीकेशन के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। pedometer plus application use करके अप्रोक्स पता कर पाएंगे कि कितना स्टेप्स वॉकिंग किया है, कितना डिस्टेंस वॉकिंग किया है और कितना टाइम वॉकिंग किया है। Pedometer plus एप्लीकेशन यूज़ करने वालों का कहना है कि pedometer plus एप्लीकेशन यूज़ करने में बहुत ही आसान है। Pedometer plus एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर पर से फ़िलहाल 100 के से भी ज़्यादा बार डाउनलोड किया जा चुका है और फ़िलहाल रेटिंग 4.3 है। वीडियो पूरा वॉच करने के बाद वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।
गूगल प्ले स्टोर पर से pedometer plus एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ओपन पर क्लिक करके ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर आपको तीन बार फॉरवर्ड एरो पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको डेली गोल स्टेप्स एंटर करके सेट कर देना है और बाद में नीचे हाइट और वेट की इंफॉर्मेशन एंटर करके सेट कर देना है और बाद में नीचे मैं जहाँ पर एरो दिखा रहा हूँ वहाँ पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपको जीमेल अकाउंट के ऊपर क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पर दो जगह पर मैं एरो दिखा रहा हूँ, वहाँ पर क्लिक करके पेज को नीचे स्क्रॉल डाउन करके नीचे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। तो pedometer plus एप्लीकेशन का होम पेज ओपन हो जाएगा। अब एग्जाम्पल के लिए मान लो कि आपने कुछ समय के लिए वॉकिंग किया है तो आपको pedometer plus एप्लीकेशन के होम पेज पर आपको दिखाई देगा कि आपने कितना स्टेप्स वॉकिंग किया है, आपने कितना टाइम वॉकिंग किया है, आपने कितना डिस्टेंस वॉकिंग किया है और आपने कितनी किलो कैलोरीज बर्न की है। अगर आपको डेली गोल स्टेप्स चेंज करना है तो उसके लिए आपको ऊपर थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करके सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देना है।
बाद में अब यहाँ पर आपको डेली गोल के ऊपर क्लिक कर देना है। बाद में अब यहाँ पर आपको जितना डेली गोल स्टेप्स एंटर करना है वो आप एंटर करके ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप इस तरह डेली गोल स्टेप्स चेंज कर पाओगे। अगर आपको हाइट की डिटेल्स चेंज करनी है तो उसके लिए आपको बॉडी हाइट के ऊपर क्लिक कर देना है। बाद में अब यहाँ पर आपको जितना सेमी हाइट एंटर करना है वो एंटर करके ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरह से हाइट की डिटेल्स चेंज हो जाएगी। अगर आपको स्टेप लेंथ चेंज करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर स्टेप लेंथ के ऊपर क्लिक कर देना है। बाद में आपको जितना सेमी स्टेप लेंथ एंटर करना है वो एंटर करने के बाद ओके के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप इस तरह से स्टेप लेंथ चेंज कर पाओगे। अब एप्लीकेशन के होम पेज पर वापस आ जाते हैं। अगर आपको हिस्ट्री देखना है तो उसके लिए मैं जहां पर एरो दिखा रहा हूं वहां पर क्लिक कर देना है, तो आप हिस्ट्री देख पाओगे।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।